ये हैं kuttukepakode। Hello friends, Shail's Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज Shail's Kitchen में बनने जा रहे हैं व्रत उपवास में खाने वाले kuttukepakode। देखिए, ये मैंने कच्चे आलू से तैयार किए हैं। आइए ये बनाना शुरू करते हैं। देखिए, मैंने ये कुट्टू की मींग ली है, ये बाज़ार में आसानी से मिल जाती है। ये कुट्टू छिलका उतरा हुआ है, इसका आटा बहुत ही अच्छा बनता है और जो छिलके वाले होते हैं उसका आटा काला पड़ जाता है। ये देखिए, ये आटा मैंने मिक्सी में घर में पीस लिया है। देखिए इस तरीके से। अब मैंने ये दो मीडियम साइज़ के आलू कट कर लिए हैं, कच्चे आलू मैंने कट किए हैं। ये देखिए, मैंने ये साइज़ रखा है, आप जैसे कटिंग चाहें आप उस अपने हिसाब से कर लीजिए। और मैंने ये कुट्टू का आटा इसमें मिलाया है। देखिए इस तरीके से मैं इसमें कुट्टू का आटा डाल लूँगी। आपको कम ज़्यादा जैसा रखना है आप अपने हिसाब से आटा इसमें मिला लीजिए। और ये मैंने हरा धनिया डाला है, हरी मिर्च, हरी मिर्च आपने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिए कि आपको तीखा खाना पसंद है। वैसे ये पकौड़ियाँ तीखी अच्छी लगती हैं। और ये मैंने काली मिर्च पाउडर डाला है आधी चम्मच, और ये सेंधा नमक मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाला है। ये एक फलाहारी रेसिपी है जो नवरात्रि के व्रत में, शिवरात्रि या एकादशी के व्रत में भी बनाकर खा सकते हैं। यह बहुत ही क्रिस्पी और करारे बनकर तैयार होते हैं। इसी तरीके से हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाकर एक इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरीके से, देखिए ये हमने एक तैयार कर लिया। अब हम एक कढ़ाई में ऑयल लेंगे। आप देसी घी ऑयल जिसमें भी आप इसको तलना चाहते हैं आप उसको मीडियम गरम कर लीजिए। अब ये मीडियम फ्लेम पर हमने गरम कर लिया और ये हम kuttukepakode एक एक करके इस कढ़ाई में डाल देते हैं। इसे कुट्टू के आटे की पकौड़ी या कुट्टू के आटे के पकौड़े भी बहुत से लोग अपना अलग-अलग बोलते हैं। आप जो भी बोलते हो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। यह चटनी दही के साथ, चाय के साथ आप इंजॉय कर सकते हैं व्रत में। और अगर आप वैसे भी व्रत के बिना भी बनाकर खाना चाहें तब भी ये बहुत टेस्टी लगते हैं। अगर शाम के टाइम आप स्नैक्स के रूप में इसे बना सकते हैं। और बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं कुट्टू की पकौड़ी। ये बहुत ही क्रिस्पी और करारे बन के तैयार होती हैं। देखिए इस तरीके से मैं इन्हें तल लूँगी। जब ये अच्छे तरीके से तल जाएँगे और ये गोल्डन ब्राउन जैसे हो जाएँगे। देखिए इस तरीके से ये अब देखिए इस स्टेज पे ये तल के अच्छे से तैयार हो गए हैं और आलू भी अच्छे से गल गया होगा। ये कच्चे आलू के पकौड़े झटपट बन के तैयार हो जाते हैं और खाने में भी उबले आलू की अपेक्षा ज़्यादा अच्छे लगते हैं।
इसी तरीके से मैंने दूसरा बैच पकौड़े का तैयार कर लिया है। इन्हें बनाना बहुत ही आसान है, जो बहुत ही जल्दी पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाते हैं। इसमें बिल्कुल भी समय नहीं लगता है। एक बार आप इसी तरीके से कच्चे आलू के kuttukepakode बनाकर देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएँगे। देखिए, ये मेरा दूसरा बैच भी तैयार हो गया है। देखिए, इस तरीके से मैंने सारे kuttukepakode तल के तैयार कर लिए हैं। देखिए, कितने अच्छे बनकर तैयार हुए हैं। और देखिए, मैं इसे एक को आपको तोड़कर दिखाती हूँ कि आलू भी कितना अच्छे से गल गया है। देखिए, ये कितना अच्छे से है। इसे आप दही के साथ, चटनी के साथ, चाय के साथ इंजॉय कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.